Hello everyone, welcome to this video. और एसएससी ने अभी अभी जस्ट एक नोटिस जारी किया है जिसमें वो स्टेटस रिपोर्ट बता रहे हैं कि क्या कब किसका रिजल्ट आने वाला है। तो इसके बारे में ज़रा जान लेते हैं। जो जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का जो एग्ज़ाम हुआ है उसका जो रिजल्ट है वो आपका चौदह सात दो हज़ार इक्कीस को डिक्लेयर किया जा चुका है। ठीक है, ये सारे एग्जाम्स के जो रिजल्ट हैं इन्होंने डिक्लेयर कर दिए हैं जब जो टेंटेटिव डेट थी उसके आधार पर। इसके अलावा आपका अगर हम आगे बात करें, यहाँ तक स्टेनोग्राफर सी एंड डी का एग्जाम था, ये भी 21 ए जनवरी को डिक्लेयर किया जा चुका है। तो यहाँ तक एग्जाम्स ऑलरेडी डिक्लेयर किए जा चुके हैं। अब अगर बात करें कि टेंटेटिव एग्जाम कब आएगा तो उसकी बात करेंगे तो सीजीएल 2019 का जो फाइनल रिजल्ट है वो इन्होंने कहा है 15 फरवरी 2022 को ये जारी कर सकते हैं। स्टार मार्क लगाया है क्योंकि ये कह रहे हैं कि subject to the outcome of जो केस नंबर है 925 2021 का जो कैट की कोर्ट में चल रहा है उसके आउटकम पे डिपेंड करेगा। अगर 15 तारीख को हेयरिंग है, अगर 15 तारीख को कोर्ट उससे स्टे हटा लेता है तो वो उसी दिन उसका रिजल्ट जारी जारी कर देंगे, ये एसएससी का कहना है। ठीक है, क्योंकि कोर्ट ने, क्योंकि उसमें कोर्ट में इन्होंने हलफनामा दे दिया कि रिजल्ट जो है वो सील बंद लिफाफे में रख दिया गया है। तो अगर 15 तारीख को कोर्ट का रिजल्ट आ जाता है तो 15 को ही सीजीएल 2019 का रिजल्ट आ जाएगा। <clears throat> अगर बात करें सी जी एस सी एच एस एल 2019 के स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट, इसकी टाइपिंग हो गई है, उसका रिजल्ट आएगा 28 फरवरी को, यानी कि इसके बाद अब डीवी होगा इसमें। इसके अलावा एमटीएस नॉन टेक्निकल स्टाफ की 2020 के एग्जाम की बात करेंगे तो उसका रिजल्ट आएगा टीयर वन का 28 फरवरी को। कई सारे रिजल्ट आने हैं अट्ठाईस फरवरी को। और जूनियर इंजीनियर का पेपर टू का रिजल्ट है वो भी आएगा 28 फरवरी को। Stenographer grade C and D का 2019 का स्किल टेस्ट का जो रिजल्ट है वो आएगा 10 मार्च को। इसके अलावा जीडी का जो रिजल्ट है आपका 2021 का सीबीई का, ये आएगा 15 अप्रैल को। ठीक है, और सीजीएल 2020 का जो टीयर टू एग्जाम हुआ है अभी जनवरी में 28 29 जनवरी को, और <clears throat> इसका रिजल्ट आएगा थर्टीएथ अप्रैल को। ये टीयर टू का रिजल्ट आएगा। टीयर थ्री पाँच मार्च पाँच फरवरी को कंडक्ट कराया जा रहा है, उसके बाद टीयर थ्री आएगा, उसके बाद डीवी होगा और उसके बाद फाइनल रिजल्ट आएगा। तो काफ़ी उसमें टाइम लगने वाला है। तो कुल मिलाकर टीयर टू का रिजल्ट आ जाएगा तीस अप्रैल को। ये स्टेटस रिपोर्ट थी। इसमें एक बड़ी चीज़ ये है कि सीजीएल 2019 का रिजल्ट 15 फरवरी को आ सकता है अगर कोर्ट उससे स्टे हटा लेती है, और सीजीएल का जो टीयर टू का रिजल्ट है वो 30 अप्रैल को आएगा। तो ये आपका इससे एसएससी की तरफ से नोटिस थी जिसमें आपको स्टेटस रिपोर्ट बताई जा रही है कि कब रिजल्ट आ सकता है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very good day, take care, bye bye.